हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का RVeduTube क्लास में। आज मैं आप लोगों के लिए एक क्वेश्चन लेकर के आया हूँ। ये क्वेश्चन क्लास नाइन्थ की मैथ की बुक से लिया गया है। तो चलिए इस क्वेश्चन को हम डिस्कस करेंगे। आप बस वीडियो को ध्यान से देखिए और अंत तक देखिए। जैसे कि ये जो क्वेश्चन है आपके पास, ये क्लास नाइन्थ की मैथ की बुक से चैप्टर नंबर ट्वेल्व से लिया गया है। ये क्वेश्चन फोर है, find the area of a triangle two sides of which are eighteen centimetre and ten centimetre and perimeter is forty two. तो मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि दो साइड दी गई है और perimeter दिया गया है। तो मान लीजिए कि हमारे पास कोई ट्रायंगल है ए बी सी, ठीक है, कोई ट्रायंगल है ए बी सी, ये मान लीजिए टेन सेंटीमीटर है और ये मान लीजिए एटीन सेंटीमीटर है और इसका perimeter भी कितना है, फोर्टी टू सेंटीमीटर है। हेरांस के केस में क्या होता है कि इसको हम स्मॉल ए लेट कर लेते हैं साइड को, और ये बी हो जाता है और ये सी हो जाता है। जहां पर हमें तीसरी साइड सी जो है वो पता नहीं है, तो सबसे पहले हम जब तीसरी साइड फाइंड करेंगे तभी एरिया कैलकुलेट कर पाएंगे। तो एरिया को कैसे कैलकुलेट करेंगे और साइड को कैसे कैलकुलेट करेंगे यहाँ पर हम इस फार्मूले में डिस्कस करेंगे। तो सबसे पहले मैं बता देता हूँ कि हेरांस का फार्मूला होता क्या है। तो area of triangle is equal to S into S minus A, S minus B और S minus C, and S is equal to A plus B plus C upon two R perimeter upon two. तो देखो ये दो फार्मूले यहाँ पर हेरांस में लगते हैं, जहाँ पर ए बी सी जो होती है वो तीनों ट्रायंगल की साइड होती है, एस जो होता है वो सेमी perimeter होता है, ए जो होता है वो एरिया होता है और पी जो होता है वो perimeter होता है। अब मैं एक अलग सी बात बताता हूँ आपको, ट्रायंगल के perimeter का फार्मूला क्या होता है, तो ये होता है sum of sides of all triangle, यानी कि A plus B plus C. Perimeter का फार्मूला होता है कि तीनों साइडों को जोड़ दीजिए, perimeter आ जाएगा। तो सबसे पहले हम perimeter से साइड कैलकुलेट करते हैं। सॉल्यूशन वी हैव, तो सबसे पहले हमारे पास है A B is equal to ten centimetre, A C is equal to eighteen centimetre और जो बी सी है उसको हम सी लेट कर लेते हैं, and P is equal to forty two centimetre. By using perimeter of a triangle, perimeter of a triangle, तो perimeter of a triangle क्या होता है, P is equal to sum of all sides. क्या होता है, सम ऑफ ऑल साइड्स। तो यहाँ पर साइड्स कौन कौन सी हैं, तो P की वैल्यू आपको पता है कितना दिया है, फोर्टी टू, और एक साइड है आपका टेन सेंटीमीटर और दूसरी साइड है आपका एटीन सेंटीमीटर और तीसरी साइड आपको पता नहीं है जिसको आपने सी मान लिया है, तो यहाँ पर हो जाएगा सी। अब देखो इन दोनों को ऐड करेंगे तो कितना हो जाएगा, देखो टेन प्लस एटीन को ऐड करेंगे तो ट्वेंटी एट हो जाएगा तो 42 is equal to 28 plus C. अब ये इधर में है, इधर जाके माइनस में होगा तो 42 minus twenty eight is equal to C. तो यहाँ से जब आप सब्ट्रैक्ट करोगे कितना, 12 माइनस एट तो हो जाएगा 4, और three minus one sub, three minus two subtract करोगे तो हो जाएगा 1। यानी कि सी की वैल्यू कितनी आ गई, 14 आ गई। यानी ये वाली साइड कितनी आ गई, ये वाली साइड 14 आ गई। अब यहाँ से हम फाइंड कर लेते हैं सेमी पेरीमीटर। क्या फाइंड कर लेते हैं, सेमी पेरीमीटर। तो सेमी पेरीमीटर का फार्मूला होता है एस इज इक्वल टू, देखो ये वाला लगाएंगे P by two, P by two, P क्या है हमारे पास 42 है, 42 अपान टू, तो ये हो जाएगा हमारे पास कितना 21 है ना, टू टू ज़ा फोर, टू वन ज़ा टू, तो ये आ जाएगा हमारे पास सेमी पेरीमीटर 21 सेंटीमीटर। अब इन सब वैल्यूज को हम हियरांस फार्मूले में पुट करेंगे आंसर को फाइंड करने के लिए, ठीक है। तो आप चाहो तो इसको वीडियो पॉज करके या बैक करके लिख लेना, मैं इसे सबको मिटा देता। सो लिखेंगे by using Heron's formula, area of triangle is equal to S into S minus A, S minus B, S minus C. आप देखो यहाँ पर वैल्यू सब्सटीट्यूट कर देंगे, पुट कर देंगे, तो पहले आ जाएगा 21, 21 माइनस 10, 21 माइनस 18, 21 माइनस 14, और ये लग गया हमारा अंडर रूट। तो देखो 21 का 21 रहेगा, 21 माइनस 10 करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा 11, कितना आ जाएगा 11। अब 21 माइनस 18 करेंगे तो कितना आ जाएगा हमारे पास 3 आ जाएगा, और 21 माइनस 4 करेंगे तो हमारे पास 7 आ जाएगा, कितना आ जाएगा 7 आ जाएगा। अब इनको मल्टीप्लाई कर लेते हैं, तो देखो अभी सेवन थ्री जा कितना होगा 21। सबसे पहले मैं आपको फॉर्मली करके दिखाता हूँ, सेवन इंटू थ्री करेंगे तो ये आ जाएगा 21, और फिर 21 में 11 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 11 वन जा 11 और 11 टू जा 22 23, और फिर इसमें 21 से मल्टीप्लाई करेंगे तो 21 वन जा 21, 2 कैरी, 21 थ्री जा 63 2 65, और 21 टू जा 42 प्लस 6, 48, तो ये कितना हो जाएगा यहाँ पर 4851। अब हमें ये देखना है कि 4851 जो होता है वो किसका स्क्वायर रूट होता है, क्योंकि यहाँ पर तो अल्टीमेटली हमें अंडर रूट को सॉल्व करना ही पड़ेगा। तो देखो जब इसको प्राइम फैक्टराइज करेंगे 4851 को, तो पहले हम ये चेक करेंगे 3 से जाएगा कि नहीं जाएगा। हाँ ये 3 से कट जाएगा तो 3 वन जा 3, 1 रिमेन हो जाएगा, 3 सिक्स जा 18, 3 वन जा 3, 3 सेवन जा 21। फर्दर 3 से चेक करेंगे तो 3 फाइव जा 15, 3 थ्री जा 9 और 3 नाइन जा 27। ये आगे 7 से डिवाइड होगा, सो सेवन सेवन जा 49, अभी देखो 49 जो 53 है उससे 49 माइनस करेंगे 4 बचेगा, सेवन सेवन जा 49, और फिर आगे सेवन से डिवाइड होगा तो सेवन वन जा सेवन, सेवन वन जा सेवन, और लास्ट में ये 11 से डिवाइड होगा। तो आप देखो इसका पेयर बन रहा है, इसका पेयर बन रहा है, इसका पेयर नहीं बन रहा है, तो जिसका जिसका पेयर बन रहा है वो ब्रैकेट से बाहर होगा और जिसका जिसका नहीं बन रहा वो ब्रैकेट से अंदर होगा। कैसे होगा वो मैं बताता हूँ। देखो जैसे हम यहाँ पर 4851 की प्लेस पर ये लिख सकते हैं three into three into seven into seven into eleven, तो इसका पेयर बन रहा है तो ये बाहर हो जाएगा, और फिर इसका पेयर बन रहा है सेवन का तो ये बाहर हो जाएगा, इलेवन का पेयर नहीं बन रहा है तो वो अंडर रूट में हो जाएगा। किसमें हो जाएगा? अंडर रूट में। तो फाइनली आंसर कितना आएगा? थ्री सेवन जा twenty one under root eleven centimetre square. तो यहाँ पर इस ट्रायंगल में एरिया कितना आएगा? ट्वेंटी वन अंडर रूट इलेवन का सेंटीमीटर स्क्वायर। मैं इसको यहाँ पर राइट कर देता हूँ, दस the area of triangle is twenty one under root eleven centimetre square. ये हमारा आंसर होगा स्टूडेंट्स। उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो में आप लोगों को समझा पाया होऊंगा। अगर ये वीडियो हेल्पफुल लगा है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों को भी शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू क्लास।